हेलो एवरीवन, करियर फांडेशन में आप सभी का स्वागत करता हूँ आज आप कहीं नहीं जाएगा दोस्त, जो बात बताने जा रहा हूँ उसे आप अच्छे से ध्यान से देखें देखें ये जो mensuration है, ये mensuration chapter जी याने छेत्रमिती जो chapter है, advanced map का एक part है, जो भी students अगर mensuration में अगर अच्छा पकर बनाना चाहते हैं, तो आप ये classes को आप जरूर देखिए, मैंने 27 वीडियो के थुरू से ये mensuration का two dimension part को हमारे इस YouTube चैनल में बिल्कुल free playlist पर डाला हुआ है, आप जाकर देख सकते हैं, ये 27 वीडियो में triangle, square, rectangle, parallelogram, rhombus, trapezium, quadrilateral, polygon और circle, ये सभी को Hindi medium, English medium, bilingual में मैंने complete कराया है, अगर आप देखेंगे न दोस्त, तो जहारखंड में ऐसा कोई channel नहीं होगा, जहां पर आपको इतने बहतरीन तरीके सा सिखाएगे, मैं guarantee दे रहा दोस्त, और आज मैं स्टार्ट करने वाला हूँ, volume part याने item याने three dimension के जितने भी questions होंगे, उसको मैंने categorize किया है, cylinder, cone, sphere, frustrum, pyramid, bridge में tetrahedron, cube और keyword, एक एक करके topic को स्टार्ट करेंगे और complete करेंगे, और देखिएगा दोस्त, mensuration आपको दिमाग में ही नहीं, बलकि आपके अ यह topic को playlist पर जाकर कि आप free में दिया हुआ है, वहाँ पर playlist पर जाकर, आप 27 video sequence में देखिए, तो आपको पता चल जाएगा, और अगर आप हमारे arithmetic maths, advanced maths और reasoning के complete classes के video देखना चाहते हैं, तो आप हमारे paid course में join कीजिए, या फिर demo देखना चाहते हैं, तो आप देखिए इस number पर contact कर सकते हैं, 7070802888, इस number पर call कीजिए, तो आपको पूरा details दे दिया जाएगा, कि कैसे आप हमारे paid course में join कर सकते हैं, कैसे आप हमारे demo देख सकते हैं, और आप हमारे जितने भी classes हैं, बिल्कुल basic से high level तक आप जाएंगे, घर बैठे, बहुत अच्छे से तयारी लेकिन चलिए, आज मैं आपको नमुना दिखाता हूं कि कितने अच्छे से आप अपने घर पर बैठ कर तयारी कर सकते हैं, चलिए आज मैं दिखाता हूं cylinder को start करने जा रहा हूं, तो चलिए start करते हैं cylinder, अब देखिए बहुत अच्छे से हम लोग सीखेंगे volume part, तो देखि कि circular shape का था, square shape का था, rectangular shape का था, है ना, तो यह प्लेन céu, two dimension था, तो जैसे area निकलना होता, तो यह पूरा area निकालते थे, तो इसका जैसे length into breadth, इसका side square हो गया, इसका pi r square हो गया, तो यह जो area two dimension था, लेकिन इसी के साथ अगर height जूड जाए, है ना, इसी के साथ अगर height उसका उंचाई भी, लंबाई चोड़ाई और उंचाई भी हो जाता है, तो वो पार्ट जो हो जाएगा, फिर उसके अंदर कुछ quantity आएगा, तो कुछ quantity आएगा, तो वो quantity जो चीज हम लोग उसमें डालेंगे, तो उसका आयतन पर डिपेंड करता है, कि जो भी जो विसल होंग तो वो उसका आयतन क्या होगा, है ना, जैसे माली जे बाल्टी है, तो बाल्टी का आयतन जितना होगा, उतना ही उसमें पानी जाएगा, तो वो आयतन निकालने के लिए हम लोग ये पार्ट पढ़ेंगे, थिरी डाइमेंशन पर, क्योंकि आगर दो डाइमेंशन पर ये सब जितने भी स्फेर हो गया, तो ये सब जो है सेप, सिलिंडर हो गया, ये सब जितने भी सेप में है, इसमें क्या है, आपका ये जैसे सर्कुलर है, स्क्वार है, रेक्टरंगूलर के साथ साथ हाइट भी है, जिसके कारण चारो तरफ से वो हाइट होने के कारण, घिर से concept को पकड़ बनाना है वो पहले समझे तो देखिए सबसे पहला पार्ट हम लोग इसमें start करेंगे वो है वाल सिलिंडर ये कैसा सेफ होता है ये बेलन से जो होता है ये बेलन बेलनाकार जिसको बोलते हैं जो भी विसल होते हैं जैसे मान लेजी कि ये सिलिंडर है इस तरह से हम एक सिलिंडर बना दिये ठीक है ये सिलिंडर एक बना दिये ठीक है अब रही बात कि ये जो है इसको हम लोग बोलेंगे radius इसको बोलेंगे क्या radius है ना अगर पूरा रहता ये वाला तो diameter हो जाता यहां से ले करके यहां तक क्या हो जाता दाइमेटर हो जाता और उसी का हाफ जो है वो equal to radius होता है यह तो समझ में आ गिया होगा आपको और यह जो है इसका हो गया height यह भी radius और यह हो गया height ठीक है अब यहां पर तीन formula आपके दिमाग में आएगा एक होगा पहला work replaced याने curved surface area ठीक है curved surface area ठीक है जिसको बोलते हैं वक्र प्रिष्ठीय छेत्रफल वक्र पिष्ठीयऌ गुरु और यहने total तोटल सर्फेस एरिया दूसरा आएगा टोटल सर्फेस एरिया और तीसरा आएगा फॉलिम लेकिन एक एक करके सिखाता हूं देखिए इसका फॉर्मुला होता है टू पाई आर एच रटली रटना नहीं है यहीं से स्टार्ट करते हैं आपको कॉंसेप्ट तो देखिए कॉंस मैं आ जाना चाहिए हमेशा बार-बार कि ये जो इस टाइप का जैसे ये माल लिजे suppose that कि ये एक इस तरह से ये एक rectangular shape है ठीक है अब इसी को अगर माल लिजे कि fold किया जाता है ठीक है इसी को fold किया जाता है तो इस तरह से अगर इसको घुमाया जाएगा न इस तरह से तो जब घुमाएंगे तो इस तरह से एक shape बन जाएगा जब इसको turning करेंगे तो यही वाला part जो है घुम घुम के इस तरह से ये बनेगा इस तरह से shape बन जाएगा है न तो यह जो लंबाई जो होता है है न यह आयता कार था तो लंबाई और ब्रेट लंबाई और चोड़ाई को गुना कर देंगे तो छेतरफल निकल जाएगा और यही इसको अगर round कर देंगे तो एक circular shape बन जाएगा तो आखिर यही area न इसको पलट के किये तो यहाँ पर आप देखे लंबाई गुने चोड़ाई होता है तो जब यह आयता कार shape में था तो हम लोग को मालूम है लंबाई गुने चोड़ाई लेकिन अब कैसे जानेंगे तो यह लंबाई कैसे निकालेंगे तो इसी को fold करके circular shape में बनाया गया है और circle का परिधी मतब circumference जो होता है 2 pi r होता है जानते होंगे अगर area पढ़े हैं तो यह जो circle होता है इस circle का यह परिधी यानि circumference यह लंबाई निकालने का formula 2 pi r होता है तो वही यहाँ पर अब समझे कि 2 pi r हम लोग ले लिए यह लंबाई को और चौड़ाई जो है यह height ही है ब्रेथ जो है यानि चौड़ाई जो है यह height है तो यह height को अगर multiply कर देते हैं तो formula होता है 2 pi r h हो गया यह card surface area का formula मतलब यह जो cylindrical shape है उसका यह card area जो है चारो तरफ इस तरह से pipe type का दिखेगा तो उसका area निकालने के लिए है ना उसका card surface area जो card type का दिखेगा उसका area निकालने के लिए 2 pi r h होता है अब देखिए इस पर हम लोग आगे चलते हैं अब संपूर्ण प्रिष्ठिय छेत्रफल यानि total surface area तो total surface area कैसे निकालेंगे तो देखिए आप इस चीज को समझे माल लिजे कि ये ढखकन है और इसको भी इस तरह से चदरा से ढख दिया गया और ये भी इसको भी इस तरह से कोई plate से ढख दिया गया माल लिजे तो ये area, top का area, bottom का area और curved area सब को जोड देंगे तो समपूर्ण प्रिष्ठिय चेतरफल निकलेगा यानि दूसरा जो formula होगा total surface area total surface area equal to हो जाएगा यानि समपूर्ण प्रिष्ठिय चेतरफल समपूर्ण प्रिष्ठिय चेतरफल समपूर्ण प्रिष्ठिय चेतरफल बराबर हो जाएगा आपका पहले 2 pi r h ये कर्ब तो होगा ही प्लस टॉप और बॉटम दोनों जगए सर्कल सर्कुलर है ना तो सर्कल का एरिया pi r square होता है तो उपर में भी नीचे में भी तो 2 pi r square हो गया है ना अब इधर से भी है और इधर से भी है ना अगर इधर से भी है अगर प्लेट लगा दी इधर से भी प्लेट लगा है तो दोनों pi r square को जोड़ना होगा तो यहाँ पर आप 2 pi r common ले लिए और h plus r ये हो गया संपूर्ण प्रिष्टिये 6 तरफल का formula ये वाला याद नहीं रखना है याद रखिएगा भूलिएगा थोड़ा सभी कुछ गलती कीजिएगा एक्जाम में गलत हो जाएगा ये concept को पकड़ के रख लीजी अब आता है आयतन याने बहुत बड़ा रोल रहता है यही चीज के लिए chapter ही पढ़ रहे हैं कि आयतन कैसे निकालते हैं आयतन का मतलब मान लिजी कि यह कांच का गिलास है और यह तो उपर से खाली है और इस पर पानी डालेंगे तो पानी किस पर डिपेंड करेगा आयतन पर डिपेंड करेगा कि इसका आयतन कितना है उतना ही पानी जाएगा तो आयतन निकालने का फॉर्मुला क्या होगा द सही तरीके सा रखने के लिए चारों बगल से एक cylindrical shape का आकार का height निकलता है और उसी के कारण उस पे पानी रहता है तो base area volume equal to निकालना हो volume याने आइतन अगर निकालना हो cylinder का तो base area base area into height base area into height याने base area कितना है तो base area अगर बोला जाए तो आपका है pi r square वरित का छेतरफल बराबर pi r square होता है और into height याने formula हो गया pi r square h student रटते हैं रटना नहीं है concept पकड़ लिजेगा question कितनों घुमाया जाएगा न तो question बना लिजेगा तो ये तो हो गया आपका cylinder का अब बात करते हैं hollow cylinder है ना मतलब खोखले बेलन का हम लोग कैसे काम करेंगे ठीक है अब यहाँ पर थोड़ा साब को ये concept जानना जरूरी है कि खोखला बेलन क्या होता है ठीक है खोखला बेलन जानना इसलिए जरूरी है जैसे माल लिजे कि कोई pipe बनाया गया पाइप का कुछ ठीकने सोता है तो उस pipe को बनानी के लिए भी तो material चाहिए ना उस pipe को बनानी के लिए भी तो material चाहिए तभी तो वो material के थुरूर से उस साचे के रूप में ढ़ला जा सकता है तो उस shape का अगर माल लिजे कोई glass है या कोई pipe है कोई balty है तो वो सब को बनानी के लिए material तो चाहिए उस material को find करने के लिए हम लोग एक item find करेंगे तो वो item को कैसे निकालेंगे तो देखिए कैसे जैसे माल लिजे की पहले यह क्या हम लोग सीख रहे हैं hollow cylinder hollow cylinder है ना hollow cylinder मतलब खोखले बेलन खोखले बेलन ठीक है तो खोखले बेलन में क्या सीखेंगे वो समझे जैसे माल लिजे की ये एक ये एक cylinder है ठीक है ये एक cylinder है ये एक cylinder है ठीक है अब इसके बीचों बीच में एक और बना देते है cylinder में क्या देख रहे हैं कि बीचों बीच में पाइप इदम खाली है आर पार हम लोग देख पाते हैं और क्या होता है पाइप का ठीकनेस है ये क्या है पाइप का ठीकनेस है ठीक है ये पाइप का ठीकनेस है तो यही ठीकनेस को हम लोग कैसे समझेंगे तो यहां से लेकर के यहां तक को हम लोग क्या माने capital R और यहां से लेकर के यह छोटा वाला यह छोटा वाला को अगर बात करते हैं तो यह हो गया small R है ना तो थीकनेस क्या हुआ R minus R यह बड़ा वाला R में से छोटा वाला R को अगर कोई pipe अगर है उसको बनाने के लिए कितना आइतन का जुरुरत है अगर उसका height ये है radius ये है बड़ा वाला और चोटा वाला का तो आइतन बताना है तो वही चीज़ को निकालने सीखेंगे समझने हैं चलिए अब रही बात इसमें हम लोग पहला क्या सीखें कर्ब सेरिया हम लोगों का ये वाला आता है तो कर्ड में क्या है एक ये बड़ा वाला सिलिंडर हुआ ये बड़ा वाला सिलिंडर हुआ एक छोटा वाला सिलिंडर हुआ तो बड़ा वाला सिलिंडर का area formula हो गया टू पाई आर एच बड़ा वाला का है ना तो फॉर्मुला क्या ह सब्सक्राइब मतलब कर्व वक्रप्रिस्ठी ए उप्रिष्ठीर छेत्र फथन याने कर्व सर्फेस एरिया करब सर्फेस एक रिया कर्भ सर्फेस एरिया का फॉर्मॉला क्या हो गया पाई जैसे पाई टू जैसे इसमें क्या हुआ न टू पाई आर कैपिटल आर दे देते हैं और उसके बाद एच ये कर्ब निकल गया अभी थोड़ा देर पहले सिखाए कर्ब निकलने और एक और है जो अंदर वाला जो है उसका भी तो एक कर्ब सरफेस एरिया है तो टू पाई उसका छो कर्ब सरफेस एरिया हॉलो सिलिंडर का है ना अब हम लोग सीखेंगे इसी में टोटल सरफेस एरिया अगर बोला जाए टोटल सरफेस एरिया में कुछ नहीं करना है टोटल सरफेस एरिया टोटल सरफेस एरिया याने संपूर्ण से प्रिष्ठिय छेतरफल संपूर्ण प्र स्थ्टिय छेतरफल का मतलब हो गया कि यह जो आप सिलेंडर देख रहे हैं तो यह सिलेंडर का आप इस पे क्या कर सकते हैं कि जो संपूर्न, तो यह जो टॉप और बाटम जो हम लोग नॉर्मल सिलेंडर में कर रहे दे हैं यहाँ पर यह खाली है तो यही area को न हम लोग लेंगे यही वाला जो हम लोग का area लेंगे तो उसको करने के लिए क्या करेंगे यहाँ पर देखें सबसे पहले तो 2 pi r sorry 2 pi h और r plus r यह तो हम लोगों का निकल गया था यह curve surface area 2 pi h r plus r curve surface area प्लस अब रही बात यहाँ पर उपर में भी लीचे में तो 2 तो होगा और इसका जो area होगा देखें कैसे निकलेंगे पूरा बड़ा वाला area capital pi r square है ना और minus छोटा वाला area small pi r square तो कितना हो गया pi r square minus r square तो यह निकल गया एक का 2 है तो इसलिए 2 से multiply करेंगे 2 into pi r square minus r square तो यह area निकल गया हम लोगों का क्या यह समपूर्ण प्रिष्ठिय छे ट्रफल खोखले बेलन का उपर से और नीचे से भी यह समझ में आ रहा है पूरा circle का बड़ा circle का pi r square छोटा circle का small pi r square निकाल दिये pi को common तो pi r square minus r square यह हो गया आपका एक का नीचे में भी है तो दोनों करके 2 से कर दिये है ना और प्रिष्ठिय छे ट्रफल तो अभी हम लोग थोड़ा दिर पहले सिखे 2 pi r h और फिर उसमें 2 pi r h 2 pi h common ले लिए तो r plus r हो गया यही चीज यहाँ पर लिए दोनों को जोड़ देंगे तो संपूर्ण प्रिष्ठिय छे ट्रफल निकल गया अब इसका item का अगर बात करते हैं तो item का मतलब base area into height base area into height तो यहाँ पर item कैसे निकालेंगे तो देखिए volume है ना volume अगर याने item का अगर बात करेंगे तो item मतलब हो गया base area तो base area इसका क्या होगा base area base area into height ठीक है तो base area इसका क्या है तो base area इसका बड़ा वाला जो pi r square होगा उसमें से छोटा वाला r square याने यही वाला है ना यही वाला है ना base area तो जिससे pi base area तो यही हो रहा है बेस एरिया तो वही हो रहा है अब यहाँ पर πाई r square minus r square बेस एरिया निकल गया यह क्या है πाई r square capital बड़ा वाला πाई r square में से छोटा वाला मतलब विरित वाला एरिया minus कर दिया तो यह rest part बचा याने यह वाला और उसी में height को multiply कर दिये तो हम लोग क्या निकल गया πाई h into r square minus r square यह हम लोग का क्या निकला item खोखले बेलन का हम लोग item भी निकालने सिग गए सब कुछ निकालने सिग गए चलिए अब हम लोग question पर चलेंगे है ना question पर चलेंगे हम लोग first question देखे चले पहला question जो है बहुत basic है पहला question जो है यह दिया हुआ है कि एक 7 cm लंबी लोहे की छड जिसका व्यास 1 cm तो item गयाद करना है है ना अब यहाँ पर देखिए यह 7 cm लंबी एक छड है छड जैसे cylinder का shape का है ठीक है तो छड जो होता है रड जो होता है वो cylindrical shape का होता है इस तरह से देखिए समझे इस चीज को cylindrical shape का होता है इस तरीके से ठीक है अब रही बात देखे अब यहाँ पर तो सो करना सही नहीं रहेगा अच्छा से नहीं सो कर पाएंगे सिर्थ थोड़ा समय इसको बड़ा shape करके दिखा दे रहा हूं सिर्थ यहाँ पर बोलता 7 cm लंबी तो यह height हो गया 7 cm 7 cm उसके पर बोलता छड का व्यास 1 cm अगर इसका व्यास मत्तब यह व्यास होता है पूरा यहास लेकर करके यहां तक diameter दिया हुआ है 7 cm नहीं सॉरी 1 cm 1 cm तो radius हो गया 1 by 2 cm हो गया अब बोला गया है कि इसका height तो volume का formula आप बहुत basic से जानते हैं कि pi or square h अब आपको बताएं तो 22 बटा 7 गुने 1 by 2 into 1 by 2 into 7 7 7 7 cancel 2 से 11 यहां पर 5.5 cm क्यों होगा इसका height यह बहुत basic था इसलिए मैंने first question बताया तो इस थोड़ा सा volume का formula को यूज के से करते हैं वो मैं आपको सिखाया ठीक है अब देखिए अगला question देखिए बहुत अच्छे से समझने का कोसिस कीजिएगा एक एक करके 5 questions सिर्फ 5 देखिए और आपको पता चल जाएगा कि कैसे आप अच्छे से mensuration को कमांड कर सकते है ठीक है चलो अब देखिए mensuration को कैसे कमांड करने के लिए क्या करना सबसे पहले second number question को अब देखिए कि क्या है बोलते है एक बेलना का लोहे की छड़ 70 cm है है ना अभी जो सेप मैंने बनाया ये अब क्या है 70 cm का ये छड़ है ठीक है ये 70 cm का ये लंबी छड़ है और 2 cm ये जो व्यास है ना ये वाला जो व्यास 2 cm का है ठीक है अब बोलते है इसका वजन क्या होगा अगर एक घन cm एक cm क्यूब बराबर दिया हुआ है 10 गराम अब ये concept को समझेए ठीक है दिया हुआ क्या कि 70 cm का एक छड़ है इसका व्यास दिया हुआ है 2 cm का अब यहाँ पर बोलाए 1 cm क्यूब है ना 1 cm 1 cm क्यूब बराबर 10 गराम है तो इस छड़ कवरजन क्या होगा इस रट कवेट क्या होगा अब आपके दिमाग में आएगा कि वेट और वालिउम में क्या कशा है don तो एक वालिउम का मतलब वा आई Tन का मतलब हुआ कि इसका सब 2 मैटरेयल इसको बनाने में लगा इसका मैटरियल को तो इसका जो volume हुआ न, volume मतलब एक cm3 बराबर 10 गराम हो रहा है, एक cm3 बराबर 10 गराम हो रहा है, तो ये छड़ कितना cm3 है, जितना cm3 होगा उसको इससे गुना कर देंगे, तो weight निकल जाएगा, तो cm3 कितना होगा क्यूब, इसको volume पहले निकालेंगे, याने आयतन बराबर होगा, आयतन होगा आपका pi r square h, याने 22 बटा 7 गुने, इसको लोग क्या करेंगे, radius तो 1, इस तो diameter दिया हुआ था न, radius equal to 1 cm, याने 1 into 1 into height दिया हुआ 70, इसको हम लोग क्या करेंगे, 7 से 10 बार में, याने 220 cm3 हो गया volume, अब इसको weight में बदलेंगे, तो 220 क हम लोग 1 cm3 बराबर 10 गराम, तो 10 से multiply किये, तो total इतना गराम, kg में convert करने के लिए 1000 से divide कर देंगे, 0000 cancel, याने 2.2 kg आपका इसका weight होगा, भार होगा, समझ में आया ये चीज की कैसे हम लोग weight निकाल रहे हैं, अब जैसे हम लोग कभी भी माल लिजे के घर बनाते हैं, तो ज हम लोग ये find करते हैं, और जो हम लोग उस छड़ को बनाने के लिए, जो company material का जो जरूरत पड़ा, उसको ये जरूरत पड़ा, ये, 220 cm3 का, तो company को 220 cm3 को उसको material लगा, और उसका weight हो रहा 2.2, और इसी weight का हम लोग पैसा देते हैं, और हम लोग ले के आते हैं, समझ में आय इजी इजी तो रहते ही है, लेकिन थोड़ा थोड़ा changing अगर रहेंगे न, वही आपके exam में questions आते हैं, जैसे दिया हुआ 14 decimeter, 14 decimeter व्यास वाले बेलना कार बरतन की छमता 2310 liter है, अब ये cylindrical set का मान लेजे कि एक बरतन है, उसका diameter दिया हुआ है, वो दिया हुआ है आपका 14 dec decimeter diameter दिया हुआ है, और इसका जो बरतन की छमता याने उसका volume जो दिया हुआ है, लीटर में दिया हुआ 2310 liter उसका छमता है पानी डालने का, 2310 liter इसमें पानी जाएगा, तो ये लीटर में है, लेकिन volume जो होता है, आइतन जो होता है, वो लीटर में नहीं आता है, क्यूब मे जान लिजे, volume बराबर होता है pi r square h radius का ज़रुरत है, यहाँ 14 decimeter है, तो देखिए 1 decimeter बराबर होता है 10 centimeter और यह तो diameter है तो radius बराबर तो ऐसे ही 7 centimeter होगा, तो 7 decimeter होगा, है ना हाफ, तो 7 decimeter बराबर 10 upon 1 into 7 equal to 70 centimeter radius होगी है अब volume निकालने जाते हैं, तो 22 बटा 7 गुने, radius अगर बात करेंगे, तो 70 into 70 into height height कितना दिया हुआ है, height हम लोगों को find करना है, इस question में बोलता है, बरतन की उचाई ग्याद करो 1 liter पानी अगर 1000 घन centimeter है, question को पूरा पढ़िए, देखिए यह जो था उसके according तो मैं बता दिया, लेकिन यहाँ पर बोलता है कि बरतन की उचाई ग्याद करो, अगर एक लीटर पानी 1000 घन centimeter जगा खेरता है, तो एक लीटर 1000 घन centimeter तो volume हम लोग यहाँ से निकाल सकते हैं, इसको अगर हम लोग 1000 से गुना कर देंगे, तो यह 2,3,1,0 into 1000 centimeter cube में आ गया, क्योंकि question में बोला है कि एक लीटर 1000 centimeter cube के बराबर है, और तेई सो दस लीटर, तेई सो दस गुने 1000 centimeter cube, यह घन में convert हो गया, याने यह हो गया volume, और volume का formula होता है, तो यहाँ पर लोग सकते है, 2310 into 1000, यह volume के जगा इसको उतार दिये, और यह height find करना है, तो जो height बचेगा, वह ही निकलेगा, अब देखे, 0, 0 cancel, 0, 0 cancel, 7, 7 cancel, 7 से इसको कारिंग करेंगे, तो सातिया 21, है ना, सातिया 21, और 0, है ना, फिर 11, 12, 11, 33, 0, फिर 2 से इसको करेंगे, तो 50, यहने 15, यहने 150, height equal to 150, यह centimeter में आए, क्योंकि centimeter में है, अब रही बात कि question तो decimeter में था, recording देंगे, तो एक decimeter बराबर 10 centimeter, तो यहां पर centimeter decimeter में convert करेंगे, तो 150 upon 10, यहने 15 decimeter, यह हो गया, तो यही छोटा-छोटा convert करने आना चाहिए, है ना, यह वाला जो है ने, यह सब याद होना चाहिए, यही सब exam में दे देता है, ठीक है, चली, यही सब याद नहीं रहता है, student को, जिसके कारण गडबड हो जाती है, अब जो एक question दे रहे हैं, वो भी देखिए, एक दिमाग में रखने वाला चीज है, जैसे देखी, अभी जो बता रहा हूँ, चली, अब जिसे फोर्थ, पांच question जो मैं दे रहा हूँ आज, देख लीजे पांच question तक, उसके बाद समझ में आ जाएगा, कि मैं क्या दे रहा हूँ, चौथा नमर question देखे, बोला गिया है, एक बेलनाकार tank का व्यास 24.5 cm, यह बेलनाकार tank है, माल लीजिए, ठीक है, इसक कितने metric ton पानी आ सकता है, अगर एक घन मीटर पानी का वजन, एक घन मीटर याने एक घन मीटर पानी का वजन, एक हजार केजी है, यह दिया हुआ है, एक घन मीटर पानी का वजन, एक हजार केजी है, तो गहराई, याने 32 मीटर हाइट, 32 मीटर हाइट का जो cylindrical, अगर बरतन जो है cylindrical whistle है तो इसमें बोला गया कितने metric ton पानी आ सकता है कितने metric ton पानी आ सकता है तो पहले इसका volume जो होगा वो आपका आ जाएगा meter cube में meter cube में दिया हुआ है कि 1000 kg तो देखिए सबसे पहले इसका volume निकलते हैं तो volume equal to होता है pi r square h तो volume याने 22 बटा 7 into radius याने 24.5 by 2 into 24.5 by 2 और into height दिया हुआ 32 इसको solve करेंगे तो 15092 इतना meter cube आएगा इसको solve किजेगा तो यह आएगा इतना meter cube आपका item निकल गया और 1 meter cube बराबर दिया हुआ है 1000 kg लेकिन हमको kg में नहीं बताता है metric ton में बताना है और याद होना चाहिए आपको कि 1 metric ton बराबर जैसे 1 metric ton 1 metric ton बराबर होता है 1000 kg तो 1 meter cube बराबर 1000 kg और 1 metric ton बराबर 1000 kg तो हम लोग कर सकते हैं 1 meter cube बराबर 1 metric ton तो यहाँ पर meter cube है न तो इसको metric ton में convert करना है तो हम लोग इसको लिख सकते है 15092 इंटू 1 metric ton बराबर 1 meter q बराबर 1 metric ton तो यहाँ पर meter q करे या फिर metric ton करे, बात बराबर है यहाँ पर हो जाएगा 15092 metric ton यह आपका answer हो गया तो यह आपको देखे 1 meter q, अगर माल लिजें कि 1 meter q बराबर 10 metric ton होता तो यहाँ 10 से multiply करते है ना, तो यह आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे हम लोग यहाँ पर किये तो धीरे धीरे आपको बहुत अच्छे से सब कुछ समझाया जाएगा clear कर दिया जाएगा, फिलाल आप समझे कि यह कैसे हम लोग इसको solve किये clear, चलिए अब हम लोग next सवाल की और चलते हैं, कि next सवाल, बहुत अच्छा question है, अभी देखिए next सवाल को कैसे बनाते हैं इतना अच्छा से बनाएगे ना, आप देखिए कितना अच्छा से इसको solve करते हैं, आपके पास screen पे question आ गया होगा, बोलता है एक बेलन के अर्ध व्यास तथा उचाई का अनुपात 5 is to 7 है, तथा इसका आयतन 4400 cm क्यों है, है ना, एक बेलन है, बेलन का अर्ध व्यास अर्ध व्यास मतलब radius radius, तिरिज्या है ना, तिरिज्या, और height याने उचाई, है ना तिरिज्या और उचाई का अनुपात दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है 5 is to 7 दिया हुआ इसका item दिया हुआ 4400, जाने volume दिया हुआ है, 4400 दिया हुआ है ना, इसका अर्ध व्यास कितना होगा radius फाइंड करना है, बहुत सिंपल है बहुत सिंपल, volume का formula क्या होता है पहले यह जानेगे पाई आर स्क्वाइर एच इन्टू 4400, अगर यहाँ पर तो radius तो दिया ही नहीं यह ratio में दिया हुआ है, हमें काम करते radius का square equal to 4400 और यह इसका 22 बटा साथ चला जाएगा उपर 22 से 22 दूने चावाल 200, यहने आर इंटू आर इंटू हाइट, र स्क्वाइर को आर इंटू आर, इक्वल टू 200 इंटू 7 लिख सकते हैं अब यहाँ से trick को यूज कर सकते हैं यह देखिए, जब दो संख्याओं का गुनानफर रहता था तो दोनों को गुना करके डिवाइड करते हैं और उसका square root निकालते हैं तो एक हिस्सा निकलता है यह problem based on age chapter में यह concept को मैंने सिखाया हूँ लेकिन फिलाल जो नहीं जानते हैं वो जानगे कि जब मालगे यह दोनों का गुनानफर रहता तो दोनों को गुना करके डिवाइड करते और जो निकलता उसका square root निकालते हैं तो वो होता एक हिस्सा लेकिन यहाँ पर तीन संख्या हो जा रहा है यहाँ पर radius, radius और यहने तीन नंबर हो जा रहा है तो इस तीनों का गुनानफर यह है तो तीनों का ratio को हम लोग गुना कर देंगे और यह 200 into 7 है यह 3 का गुनानफर को इससे divide करेंगे यह rule है इस 3 का गुनानफर अगर ratio term में रहेगा तो उसका जब भी ratio term में रहेगा तो ratio को हम लोग यह सब को गुना कर देंगे और यहाँ पर से divide करेंगे तो जब कातना ही है तो गुना करके क्यों लिखिया इसे ही लिख देते हैं अभी 5 x 5 x 7 अब 7 x 7 कट गया पांच से पांचों के 20 पांच अठे चाले जो आता है अगर 3 संख्या तो क्यूबिक रूट 8 लिखेंगे अगर 2 संख्या रहता तो स्क्वाइर रूट लिखते है 8 है ना तो 3 है तो क्यूबिक और इसका वैलू होता है 2 एक हिस्सा निकल गया अब इसको 2 से गुना कर दिया तो 5 दूने 10 अगर पुछता हाइट तो 7 दूने 14 तो निकल गया ना 10 cm हाइट तो इस तरीके से हम लोग अच्छे से ये सारे कोश्चन को आगे भी हम लोग इस टैप के कोश्चन बहुत सारे अभी सीखेंगे पूरा चैप्टर ही वॉल्यूम पार्ट में बाकी है बहुत सारा चीज तो दोस्त कैसा लगा आप जरूर बताईए है ना अगर आप हमारे इस क्लास के थुरूर से अगर अच्छे से सीखे हैं तो यकीन मानिए दोस्त आप बहुत अच्छे से हमारे थुरूर से वॉलूम पार्ट को सीख पाएंगे चली अब हम आपको एक चीज बता देते हैं अब देखे ये तो बहुत अच्छे से क्लास तो बहुत अच्छे से देख लिए अब दोस्त अगर आप हमारे arithmetic maths, advanced maths और reasoning का paid course में join करना चाहते हैं जहाँ पर आपको पूरे अच्छे से classes दिये जाएंगे जिसमें आपको हर चीज basic से high level तक एदम sequence wise दिया गिया है 170 से भी जादा वीडियो जो मैंने collection बना करके ready रखा हूँ join करेंगे तो आपको demo भी देखने को मेरेगा सबसे पहले अगर आप demo देखना चाहते हैं तो 7070-802-8888 इस नमबर पर call कर सकते हैं या पिर हमारे direct paid course में join करना चाहते हैं तो भी इस नमबर पर contact करें और आप हमारे साथ जुड़ जाएं आपको मैं बता दूँ दोस्त की पूरे अच्छे से सिखाने की दावा रखता हूँ चमता रखता हूँ और आप अपने घर पर बहुत अच्छे से सीख सकते हैं चली मिलते हैं next classmate नए वीडियो के साथ नए concept के साथ फिर मिलेगे next वीडियो में तब तक के लिए good bye